जोल के पैरेंट जब घर से बाहर गए हुए थे तो उसने सेक्स वर्कर को बुलाया वो कुछ ट्रबल में आ जाता है इस वज़े से अपने सारे फ्रेंट्स को भी उसने घर पर बुला लिया था इसे वो बिजनेस में कनवर्ट कर देता है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको रिस्की बिजनेस इन 1983 की एक कॉमेडी रोमेंस मुवी एक्स्प्लेंट करने वालो इसके अलग-अलग सिनारियो इसे बहुत इंट्रस्टिंग बनाते है तो अंदर किस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे बीना किसी देरी के एक्स्प्लेंट स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन गैरेक्टर जोल को देखते है अपने फ्रेंड्स के साथ वो हैंग आउट कर रहा था उसे जो अजिब सबने आते है इसके बारे में वो बता रहा था वो ब्रैगिंग करते हैं कल रात में मेरे नेबर की बेबी सीटर के साथ था उस पर कोई भी बिलिव नहीं करता है उसका एक फ्रेंड ने जिसका नाम है माइल्स वो माइल्स को कहता है कि मैं बहुत डर गया था इस वज़े से मैं कुछ कर भी नहीं पाया माइल्स ने उसे एडवाइस देखा कभी-कभी लाइफ में आपको केरफी रहना पड़ता है कुछ चीज़ों को लेकर बोलना पड़ता है जो होगा देखा जाएगा जोल के पैरंस टाउन से बाहर जाने वाले थे तो माइल्स ने का इस ओपोर्चुनिटी को तुम जाने मत देना जोल के पैरंस बहुत स्टिक्ट थे उसे कहे कर जाते हैं कि जब हम वापस आएंगे तो इघर जैसा है वैसे हमें मिलना चाहिए कुछ भी चीज़ों को हाथ मत लगा न फादर का म्यूजिक सिस्टम था उसे जोल का चेरना उन्हें अच्छा नहीं लगता जब उसके पैरंस चलेगे कि उन्हें भी बिजनेस करना चाहिए इसे उनके ग्रेट बहुत इंप्रूव होंगे एक डिवाईस से सेल करने वाले थे और इसी पर वो काम करने लगे तब उनके घर पर इनका एक फ्रेंड आता है जोल के बैरेंस घर पर नहीं तो अपनी गर्फरेंड को साथ लिकर आया था वो दोनों उपर गए और इंटिमेट होने लगे उनकी आवाजे इन दोनों को बहुत डिस्टरब कर दिये तो घर से बाहर चले जाते है जोल के फादर ने उसे मना किया था पर फिर भी जोल उनकी पोश्ट कार निकाल कर ड्राइव के लिए चला जाता है लड़कियों के सामने अपना इंप्रेशन चावाने की कोशिश कर रहे था सिगनल पर एक गाड़े उनके साथ थी तो उसके साथ रेज भी लगाई आज रात बहुत एंजोई किया अगली दिन जोल से मिलने के लिए उसका फ्रेंड माइल्स आता है वो गहता है अब तुमारा घर खाली है इस ओपोर्चिनिटी को तुम जाने नहीं दे सकते है वो न्यूस वेपर में सर्विस प्रोवाइड करने वाली लड़कियों के बारे में देख रहा था जोल इसमें थोड़ा भी इंट्रेस ने दिखा था वो डर रहा था तो माइल्स ने डारेक्ली कॉल कर दिया रात में आट बजे घर बर बुला लिया जोल माइल्स पर बहुत जादा गुस्सा हो जाता है जोल ने फिर से उस नंबर पर कॉल किया पर सिर्फ मैसेज जा रहा था उसने मैसेज कर तो दिया पर रात में ठीक आट बजे उसके डोर पर नौक आई उसने खोला तो एक गेज सर्विस प्रोवाइड करने वाली थी जोल गुसे में अपनी फ्रेंड को कॉल करता है हेल्प मांगता है पर उसका फ्रेंड आने नहीं वाला था इस आदमें ने जोल से कहा कि मैं इतने दूर तक आया तो तुम्हें उसे सर्विस के लिए प्रोवाइड करना ही पड़ेगा जोल को उसके पैर जो भी पैसे दे कर गई थे इस सारे उसे पे करने पड़ते है जाते जाते हैं आदमी उसे एक नंबर दे कर गया कहा तुम्हें इसकी जरूरत है रात में जोल को गल्फ्रेंड की नीड में हसुस होती है जो नंबर उसे मिला था इस पर वो कॉल कर देता है हमारी और एक मेंन कैरेक्टर जिसका नाम है लाना यह उसके पास सर्विस प्रोवाइड करने के लिए आए वो रात में उसके साथ इंटिमेट हो गया सुबा वो उससे उसका चार्ज पुरुषता है तो लाना ने कहा कि 300 डॉलर्स जोल के पास तो उतने सारे पैसे नहीं थे वो कहता है मुझे बैंग में जाना पड़ेगा वो बॉन्ड वेगरा ब्रेक करेगा उससे उसे पैसे मिल सकते है लाना कहती कि मुझे जादा वेट करना अच्छा नहीं लगता जब वो वापस आता है तब तक लाना वहाँ से चली गई थी पर जोल की मदर का एक एंटिक पीस वो अपने साथ लेकर गए जोल वेचार ट्रवल में आ जाता है इस पीस को फिर से वापस लाने में उसे पैसो की जरूरत थी सारी प्रॉलम फिर जोल ने अपने फ्रेंड को बताए लाना को ढूंटे वेए वो एक होटेल में आ गये थे जहाँ पर उसे नोटिस करते है वो होटेल से बहार आई और कहती कि मुझे जल्दी से हाँ से लेकर चलो लाना का मैनेजर उसका पीछा कर रहा था जोल ने उसे कहा कि पहले तु मुझे मेरा एंटिक पीस वापस करो लाना उसे प्रॉमिस करती कि जल से जल उसे वो वापस कर देगी तब तक वहाँ पर लाना के मैनेजर पहुच गया था वो उससे ही भाग रही थी वो अपनी गन निकाले था है जोल भी ये देखकर डर गया था चल दी से यहाँ से भागने की कोशिश करता है पर मैनेजर उनका पीछा करने लग गया उसे पीछा चुड़वाने के लिए जोल को बहुत ही फास गाड़ी चलानी पड़ी फाइनली अपनी स्पीड की वाजस से उसे वो चक्मा दे ही देता है जोल गुशता है कि तुमारा पीछा क्यों कर रहा था लाना ने कहा कि हॉस्पिटल के बिल बे करने के लिए मैंने उसे कुछ पैसे लिये थे मैं उसके लिए काम करती हूँ पर अब नहीं करना चाहती वो उसे अच्छी तरीकी से ट्रीट नहीं करता था जोल मैं उसे रात भर अपने घर में रहने तो दिया पर अब उसे स्कूल जाना था तो उसे निकल जाने के लिए कहता है लाना इसके लिए उसे मना कर देती है वो जा ही नहीं रही थी तो स्कूल चला जाता है जब वो वापस आया तो उसका एक फ्रेंड घर से बाहर निकल रहा था जोल उससे पूछता है क्या लाना के साथ तुमने कुछ किया उसका फ्रेंड कहता है कि उसके साथ ने लाना के साथ उसकी और एक फ्रेंड थी जिसके साथ वो इंटिमेट हुआ था जोल अंदर आकर गया था है कि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं चलेगा लाना उसके घर के लिए उसे पेई करने के लिए भी रेडी थी पर जोल इसके लिए मना कर देता है इन दोनों को उसने घर से बाहर निकाल दिया तबी लाना के मैनेजर उसे ढूंटे रूंटे यहां तक आ चुका था लाना और मैनेजर में फाइट हो जाती है और जल्दी से भागते भागते फिर से घर में वापस आके मैनेजर से बात करने के लिए जोल घर से पाहर आया मैनेजर उसे धमकी देता है कि तुम्हें इन सब चक्रों में नहीं पढ़ना चाहिए मैं तुम पर बहुत जादा भारी पढ़ सकता हो तुम हर्ड भी हो सकते हो जोल ने कहा कि मैं पुलिस को कॉल करूंगा फिर भी मैनेजर उसे धमकी देखकर वहाँ से चला गया लाना जोल से कहती है कि थोड़ी दिनों की बात है तुम्हारे पैरन्स के वापस आने से पहले हम यहाँ से चले जाएंगे वो इसके बदले में उसका एंटिक पीस भी वापस कर देगी रात में उसके पास आई, कहती है क्यों न हम ड्राइव पर चले ये ड्राइव पर गए और वहाँ पर हाय हो गए थे लाना ने अब उसे बिजनेस प्रोपोजल दिया वो कहती है तुम्हारे फ्रेंड्स बहुत ही रीच है मेरा भी एक अच्छा नेटवर्क है अगर हम दोनों मिलकर काम करें तो दोनों बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं इसके बदले में थोड़े दिनों खिले में तुम्हारी गल्ड्फरेंड रहूंगी जोल इस पर कुछ भी नहीं बोलता वो उसे बुछता है कि तुम ये काम क्यों कर रही हो लाना कहती है मेरे स्टेफ फादर मेरा फाइदा उठाना चाहते थे तो इसी वज़े से वो घर से बहाँ चली गई वो ये सब काम करती है तो इस वज़े से जोल उसे जज़ कर रहा था ये लाना को अच्छा नहीं लगता तो यहां से वो चली जाती है ये सब एक हिल्ड पर खड़े थे, वहाँ पर गाड़ी भी थी, तो अचाना इसे गाड़ी का कंट्रोल चला जाता है आगे पानी था, जोलने गाड़ी को बचाने की बहुत कुशिश किये, पर फिर भी ओ लेक में चली जाती है अब वो बहुत बड़े ट्रबल में था, अगर उसे इस गाड़ी को सेव करना है, तो बहुत सारे पैसों की जरूरत पड़ेगी इन सारी चीजों की वज़े से अपनी स्कूल भी उसने मिस कर दी थी, उसकी अटेंडर्स लग जाया, इस वज़े से अपनी स्कूल के लोगों से भी बात करता है, पर कोई भी मान ने रहा था गुस्से में उसने उस लेडी की भी कॉलर पकड़ ली थी तो इस वज़े से उसे साथ दिनों के लिए सस्पेंट कर दिया जाता है और वो फ्री भी था और उसे पेंसों की जरुएत भी थी तो डारेक्ली वो लाना के पास आया इस बिजनेस को स्टार्ट कर देते हैं कस्टमर एक्विजिशन का काम जोल का था तो अपने सारे फ्रेंड्स को लाना के पास वो लेकर आता है इनका बिजनेस इतना बढ़ जुका था कि घर में बहुत सारे लोग आने लग गए थे जोल के एक अच्छे कॉलेज में एड्मिशन हो जाए इस वज़े से उसके फादर ने जुगाड किया था डारेक्ली कॉलेज की इंटर्विव लेने वाले आदमी को ही उसके घर पर भेज दिया था जब वो घर पर आया तो इस सारी पार्टी देखता है जोल और वो शांती के लिए एक रूम में गए पर यहाँ पर इतना सारा बिजने चल रहा था तो हमेशा उन्हें कोई ना कोई डिस्टब करता रहता है लाना भी उनके सामने आकर बेट कही थी इंटर्विव लेने वाले जोल से पुछते हैं तुम आगे क्या करना चाहते हो जोल ने कहा कि मैं बिजनेस करना चाहते हो जोल के परसंडेज इतने अच्छे नहीं थे तो उसे पूछते हैं कि अब क्या किया जाए जोल कहता है कभी-कभी लाइफ में आपको कहना पड़ता है कि जो होगा देखा जाएगा वो जादा इस बात के बारे में केर नहीं करता इंटर्विव खत्म हो जाने के बाद भी इंटर्विव और वही रुका पार्टी को एंजॉय कर रहे थे लाना जोल के पास आती है जोल कहता है कि यह सारी चीज़े बहुत ही आउट अफ कंट्रूल हो गई है लाना ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है हमने बहुत सारे पैसे बनाया है तुमने प्रूफ किया है कि तुम एक अच्छा विजनेस कर सकते हो लाना आज राज जोल के साथ ट्रेन में इंटिमेट होना चाहती थी तो दोनों ट्रेन में चले गए सब लोगों के जाने के बाद वही पर वो इंटिमेट हो जाते है अब जोल के बास पैसे आ गए थे तो नेक सीन में अपने फादर की कार वो लेकर आता है जब वो घर पर वापस आया तो घर का सारा साबन गायब था उसे लगता है कि लाना ने यह सब चोरी कर लिया वो उसके घर पर कॉल करता है पर लाना के मैनेजर उसके घर पर पहुचा हुआ था एक्च्वल में लाना के मैनेजर नहीं उसे बदला लेने के लिए उसका सारा सामन चोरी कर लिया था जोल बहुत मजबूर था क्योंकि आज ये उसके parents आने वाले थे वो manager से request करता है और manager सारा सामान लेकर वापस आ गया पर जोल के पास जो भी सारे पैसे है ये सब कुछ उसे manager को वापस करने पड़ते है अना के साथ जो भी business उसने किया इसमें उसे कोई भी profit नहीं होता उसने अपने सारे friends की help ली और सारे घर को जैसा था वैसा ही लगा देता है उसे अपने parents को एरपोर्ट से pick up करना था पर इस बात को ignore कर देता है वो जब तक घर पर पहुँचे तब तक वो सामानी लगा रहा था finally सब चीजियों जेसी की देसी लगा देता है पर उसकी mother ने उसकी antique piece पर एक scratch देखा ये उसे अच्छा नहीं लगता इसे लेकर वो उस पर गुसा थी पर जोल को इस छोटी चीज़ से ज़ादा फरग नहीं पड़ता उसने जुब भी किया इस बात से वो proud था थोड़ी दर में उसके फादर उसके पास आया कहते हैं इंटर्वी लेने के लिए वो आदमी तुमारे पास आया था तुमने मुझे कुछ बता है नहीं जोल को लगता है कि अब उसके फादर को सब कुछ पता है पर जोल का एडमीशन हो चुका था वैसे भी वो बिजनेस ही करना जाता है और इंटर्व्यूर ने देख लिया था कि वो अच्छी तरीके से बिजनेस करता है तो इस वज़े से उसका admission हो चुका है फादर भी बहुत कुछ दे है वो कहे कर जाते हैं कभी-कभी life में आपको chances लेने पड़ते हैं अब movie में कुछ time बीट गया था जो लाना से मिला और उसे बुछता है किया सब कुछ चीजे sit up थी क्या तुम मेरा यूज कर रही थी लाना कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं था लीनर करते हैं बहुत सारी बात ही करते है फिर से आज रात इन्होंने एक साथ बीता है और इसे के साथ ये movie एंड हो जाती है अगर आपको explanation अचा लगा तो प्लीज इसे like और comment जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आद रहता हूँ तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे